प्राचीन समय में भारत में ऐसे सन्यासी थे कि वो सीधे रास्ते पे चलते थे। अगर सीधे रास्ते पे गांव आया तो भोजन करेंगे, आसरा लेंगे, वरना जंगल में से जो मिलेगा उससे ही अपना पेट भर लेंगे और जंगल में ही अनिकेत रह करके रात्रि बिताएंगे। तो जीवन मुक्त को भी इसी प्रकार चलना होगा दोस्तों। जीवन मुक्त के जीवन में सुख आएंगे, दुख आएंगे, मान आएंगे, अपमान आएंगे, निंदा होगी, स्तुति होगी, सब कुछ होगा। पर जीवन मुक्त को जो कुछ भी घटित होता है उसको परमात्मा का प्रसाद मानकर स्वीकार करना है। अगर सुख मिल रहा है, अगर पर, परमात्मा के प्रसाद के रूप में इंद्रिय के सुख मिल रहे हैं तो उनका भी उपभोग करना है, भागना नहीं है। ये बड़ी गलतफहमी है कि सुखों से भागना अध्यात्म है। नहीं, सुख के एक एक रस का पूर्ण रस लो, परंतु तुम कुछ प्रयास मत करो। अगर असुविधाएं आती है तो उसको भी इतना गले लगाओ, और सुविधाएं आती है तो उसको भी इतना गले लगाओ। तो जो कुछ भी तुम्हारे जीवन में अपने आप घटित हो रहा है उसको तुम्हें परमात्मा का प्रसाद मानना है। गाजे बाजे के साथ अगर हाथी के ऊपर किसी की शादी हो रही है तो उसमें भी नाच लो, और तुम्हारे सामने अगर किसी की अंतिम यात्रा हो रही है तो उसमें भी राम बोलो भी राम कर लो। मतलब तुम कोई प्रयास नहीं करोगे, जो जीवन अपने आप घटित करता है उसमें तुम्हारा हस्तक्षेप नहीं, तुम बस पूर्ण स्वीकार करोगे। यह जीवन मुक्त को करना होगा। जब तक यह नहीं होगा, जीवन को परमात्मा का प्रसाद मानकर उसका पूर्ण स्वीकार नहीं होगा, जीवन मुक्ति संभव नहीं है।